Good morning children. Today we are going to read the poem Don't Tell and then we will discuss all the questions also. बच्चों, अक्सर आपने अपने पेरेंट्स से, अपने बड़ों से ये सुना होगा कि आप ये नहीं कर सकते, आप वो नहीं कर सकते, अभी आप छोटे हो। तो बच्चों, ऐसा ही एक बच्चा होता है, वो भी आपकी तरह बहुत परेशान हो चुका होता है। वो भी कुछ कहना चाहता है, उसकी भी कुछ फीलिंग्स है इस बात को लेकर के कि मुझे पेरेंट्स या मेरे बड़े ऐसा क्यों बोलते हैं कि मैं ये नहीं कर सकता, मैं वो नहीं कर सकता। तो वो बच्चा इस poem के माध्यम से कुछ कहना चाहता है, हमें उसकी बात ज़रूर सुननी चाहिए। Let's start. Are there some things that grown ups don't let you do? कि क्या यहाँ पर कुछ चीज़ है जिनको आपके बड़े आपको नहीं करने देते। Read about what this child feels, कि यह बच्चा कैसा महसूस करता है, पढ़ो। तो अब हम इस poem को रीड करते हैं। There are lots of things they won't let me do. बच्चा कहता है यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको वो नहीं करने देते। वो मीन्स पेरेंट्स और उसके बड़े। I am not big enough yet they say. वो कहते हैं कि मैं अभी तक बड़ा नहीं हुआ हूँ। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ मीनिंग्स देख लो। लॉट्स ऑफ मीन्स क्या होता है? ए नंबर ऑफ। hindi में कहेंगे काफ़ी, है ना, खूब मात्रा में, बहुत ज़्यादा। थिंग्स मीन्स चीज़ें, दे मीन्स वे। ठीक है, ये जो वॉन्ट लिखा है ना बच्चों, ये कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म है किसकी? विल नॉट की। किसकी है? विल नॉट। ये विल नॉट जो है वो इसकी फुल फॉर्म होती है और जो वॉन्ट लिखा है ये विल नॉट की कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म है। ठीक है, लेट मीन्स क्या होता है? अनुमति देना, परमिशन देना। मी मीन्स मुझे, डू मीन्स करना। बिग मीन्स बड़ा, एनफ मीन्स क्या होता है? एडेक्वेट मीन्स पर्याप्त, यट मीन्स अभी तक, से मीन्स कहना। बच्चों इसके आगे है so I patiently wait till I am all grown up, कि जब तक मैं बड़ा नहीं हो जाऊं तब तक मैं धैर्यपूर्वक इंतज़ार कर रहा हूं। And I will show them all one day, और एक दिन मैं उन सभी को दिखा दूंगा। ठीक है, सो मीन्स इसलिए, पेशेंटली मीन्स होता है कामली, धैर्यपूर्वक, शांति से। वेट मीन्स इंतज़ार करना, टिल मीन्स तक, ऑल मीन्स सभी, ग्रोन अप मीन्स क्या होता है? मेच्योर। क्या होता है? मेच्योर या फुली डेवलप्ड अडल्ट। ठीक है, और उसके बाद में आगे है शो मीन्स दिखाना और वन डे मीन्स एक दिन, देम मीन्स उनको। ठीक है, आगे है I could show them now if they give me the chance, यदि मुझे वो चांस दे देते तो मैं उनको अभी दिखा देता। There are things I could do if I tried, यदि मैंने कोशिश की होती तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं कर देता। ठीक है बच्चों, इसमें कुछ मीनिंग्स देख लो। शो मीन्स दिखाना, नाउ मीन्स अब, दे मीन्स वे, इफ मीन्स यदि। ये जो गेव है ये गिव की सेकेंड फॉर्म है। ठीक है, गिव मीन्स देना, मी मीन्स मुझे, और चांस मीन्स क्या होता है? अवसर या मौका।
और थिंग्स मीन्स चीज़ें, और इसके बाद में डू मीन्स करना। ट्राइड जो है ना, ये ट्राई की सेकेंड फॉर्म है, ट्राई मीन्स कोशिश करना। ठीक है बच्चों। बट नोबडी नोज, लेकिन कोई व्यक्ति नहीं जानता है। नो नोबडी नोज कि नहीं, कोई भी व्यक्ति नहीं जानता है। That I am really a giant inside, कि मैं वास्तव में अंदर से बहुत बड़ा हूँ। अब कुछ मीनिंग्स देख लो यहाँ पर। इनसाइड मीन्स अंदर से, जाइंट मीन्स ह्यूज, बहुत बड़ा, ठीक है, और रियली मीन्स वास्तव में, और नोज मीन्स जानना, नोबडी मीन्स कोई भी नहीं, और बट मीन्स लेकिन। तो बच्चों इस तरीके से आपकी poem कंप्लीट हुई। poem में जो बच्चा है वो ये कहना चाहता है कि मैं अंदर से बहुत बड़ा हूँ, मीन्स मैं कर सकता हूँ वो चीज़ें, लेकिन मेरे जो बड़े हैं, मेरे पेरेंट्स हैं, वो मुझे नहीं करने देते, उनको कम से कम एक मौका तो मुझे देना चाहिए। बच्चों यहाँ पर कुछ न्यू वर्ड्स हैं। एनफ मीन्स क्या होता है? एडिक्वेट मीन्स पर्याप्त, चांस मीन्स अवसर, मौका, और जाइंट मीन्स ह्यूज, बहुत बड़ा, पेशेंट मीन्स मरीज, इसके दो मीनिंग होते हैं, मरीज या धैर्यवान, काम, बीइंग टॉलरेंट, ये इसके मीनिंग होते हैं। बच्चों अब है क्वेश्चन आंसर। फर्स्ट क्वेश्चन है how old is the speaker, speaker की एज क्या है, स्पीकर की उम्र क्या है। बच्चों स्पीकर को समझो, स्पीकर मीन्स तो होता है बोलने वाला, तो इस poem में जो बोल रहा है उसकी उम्र क्या है, तो आपका आंसर होगा the speaker is a young boy. ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है who are they and them in the poem, कि poem में दे और देम कौन है, तो आपका आंसर होगा in the poem they and them refers to the parents of the child and other grown up people, कि इस poem में दे और देम जो है वो उस बच्चे के पेरेंट्स के लिए आया है और जो मेच्योर पीपल हैं उनके लिए दे और देम का यूज हुआ है। थर्ड क्वेश्चन है what is the secret the speaker is hiding, कि स्पीकर जो छुपा रहा है वह रहस्य क्या है, तो आपका आंसर होगा the speaker is hiding that he is actually a giant from inside. बच्चों अब है टॉक टाइम। फर्स्ट है think of three things that they won't let you do, कि तीन चीज़ों के बारे में सोचो जिनको वो नहीं करने देते। वो कौन? आपके पेरेंट्स। तो आप इसमें लिख सकते हैं first, they won't allow me to go shopping in the market alone. ठीक है, वो मुझे अकेले को शॉपिंग करने के लिए मार्केट नहीं जाने देते। दूसरा आप लिख सकते हैं they won't allow me to drive a car. Third आप लिख सकते हैं they won't allow me to use electrical appliances. ठीक है, electrical appliances like electrical kettle, electrical iron, TV, है ना, इन चीज़ों को यूज नहीं करने देते।
इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the things you would like to do when you are grown up that you can't do now. कि जब आप बड़े हो जाओगे तब आप कौन सी चीज़ें करना पसंद करोगे जिनको आप अभी नहीं कर सकते। तो आपका आंसर हो सकता है I would like to drive a car, handle electronic devices, go to shopping alone when I grow up. ठीक है बच्चों। बच्चों अब है वर्ड बिल्डिंग। फर्स्ट है using the letters of the given word make three words, one is done for you. हमें तीन वर्ड्स बनाने हैं, नीचे जो वर्ड्स दिए हुए हैं इनके लेटर्स यूज करते हुए। ठीक है, जैसे कि एक इन्होंने करके बता रखा है। अब हमारे लिए जैसे एक वर्ड है मदर, इसमें जो लेटर्स लिखे हुए हैं इनको हमें यूज करते हुए डिफरेंट डिफरेंट वर्ड बनाने हैं। जैसे कि एक तो हम यहाँ बना सकते हैं other, O T H E R. ठीक है, दूसरा वर्ड बन जाएगा M O T H, moth, और थर्ड बन जाएगा एच ई आर, हर। ठीक है, ऐसे ही यहाँ पे एक, अ, वर्ड है वेजिटेबल, तो इनके लेटर्स को हम यूज करेंगे तो हमारे पास न्यू वर्ड्स बनेंगे। एक जैसे टेबल, ठीक है, एक टेबल बन गया, एक गेट बन गया और एक बन गया एबल। ठीक है, ये नए नए वर्ड्स बन रहे हैं इनके लेटर्स को यूज़ करके। और फिर नेक्स्ट वर्ड है थाउजेंड, इसको जब हम यूज करेंगे, इनके लेटर्स को यूज करेंगे तो एक वर्ड बन जाएगा सैंड, एक बन जाएगा एंड और एक बन जाएगा हैंड। ठीक है, इस तरीके से हम न्यू वर्ड्स बना लेंगे। नेक्स्ट वर्ड है हेलीकॉप्टर, तो इससे एक वर्ड बन जाएगा हेल्प। ठीक है, एच ई एल पी, हमें इन्हीं लेटर्स का यूज़ करना है जो इस वर्ड में दिए गए हैं। इसके बाद में एक बन जाएगा पैट और एक बन जाएगा पायलट। ठीक है बच्चों, और भी कोई वर्ड बनता हो तो वो भी आप बना सकते हैं। सेकंड है look at these words in the poem. Poem में अभी हमने देखा ये वर्ड्स आए थे डोंट, आई एम, आइल। ठीक है, एक्चुअली में ये कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म्स होती हैं। ठीक है, ये आपको समझना होगा। कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म्स होती हैं जब हमें, अ, दो वर्ड्स को मिला करके हम एक वर्ड बना देते हैं। इससे हमें फ़ायदा ये होता है कि हम बोलने में एक साथ उसको बोल देते हैं, साथ में लिखने में भी थोड़ी आसानी होती है। जैसे कि देखो आप यहाँ पे डोंट लिखा हुआ है, इसकी फुल फॉर्म होती है डू नॉट, लेकिन हमने डू नॉट ना बोल करके डोंट बोलना शुरू कर दिया और इस फॉर्म को बोलते हैं कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म। ठीक है, ऐसे ही जैसे आई एम होता है, ये इसकी फुल फॉर्म होती है, इसको हमने कर दिया कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में आई एम। ठीक है, ऐसे ही आई विल कर दिया हमने आई विल का। तो ये फॉर्म्स होती हैं कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म। हालांकि इनके मीनिंग्स में कोई अंतर नहीं होता, आप चाहो तो फुल फॉर्म लिख दो और आप चाहो तो कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म लिख सकते हो। ठीक है बच्चों, इसके बाद में आगे है Now write the full forms of the following words. अब ये सभी कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म्स लिखी हुई हैं, हमें इनकी फुल फॉर्म लिखनी है। ये लिखा हुआ है कांट, तो हम इसकी फुल फॉर्म लिखेंगे कैन नॉट, ठीक है। ऐसे ही इट्स लिखा हुआ है, इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी इट इज़। ये यहाँ लिखा हुआ है इजंट, इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी इज़ नॉट। ऐसे ही यहाँ लिखा हुआ है वाट्स, इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी वाट इज़ और दैट्स की दैट इज़। तो ये कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म आपको ध्यान रखना है, ठीक है बच्चों। आगे है make sentences using the following. अब हमें he, she's, you are, we are इनको यूज़ करते हुए सेंटेंस बनाने हैं। ये भी कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म लिखी हुई हैं। जैसे फर्स्ट है ही इज़, तो हमें क्या लग, क्या लिखना है, इसका सेंटेंस क्या बनाना है, he is my brother. She is going to school बोल सकते हो, मार्केट बोल सकते हो। ऐसे आगे you are going to school, we are planning to go for a tour of Goa, ठीक है। तो ये कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म को आपको ज़रूर ध्यान रखना है। इस poem में आपने ये सीखा होगा क्योंकि दो तीन बार ये फॉर्म यूज भी हुई है अपनी poem में और इसके बारे में बहुत ज़्यादा बता रखा है, आपको नॉलेज होनी चाहिए इस चीज़ की। थर्ड है now write about two things you will do when you grow up, you can begin like this. कि हमें यहाँ पर दो चीज़ें लिखनी है, जब आप बड़े हो जाओगे तब आप क्या करोगे, ठीक है। और हमें स्टार्टिंग करनी है ऐसे when I grow up I'll, इस तरीके से। तो हमें टू सेंटेंसेस हमें यहाँ क्रिएट करने होंगे। हम लिख सकते हैं when I grow up I love to go for shopping alone. Second आप लिख सकते हो when I grow up I drive a car. तो इस तरीके से आप और भी कुछ लिख सकते हो। इसके बाद में बच्चों आगे है team time, class word chart. How many new words have you learned, कि आपने कितने नए शब्द सीखे हैं। Write down three words you have learned so far. आपको तीन वर्ड यहाँ पर लिखने हैं जिनको आप सीख चुके हो। Write them down on a chart और black board, tell their meanings to the class. उनकी मीनिंग्स आपको क्लास को बतानी होगी। तो poem में बहुत सारे वर्ड्स आए हैं, मैंने बहुत डिस्कशन भी किया है आपके साथ में। जो भी आप नए वर्ड सीखे हो उनको आप तीन को नहीं सभी को, जितने भी न्यू वर्ड्स मैंने बताए हैं उन सभी वर्ड्स को आप अच्छे तरीके से याद करके अपनी क्लास में बताएंगे। इसके बाद में बच्चों आगे है say aloud. Giant, jam, Jim, June, goose, grey, gold, gum, ठीक है। इसके बाद में आगे है choose and tick the words with a J sound, कि हमें टिक करना है उस वर्ड को जिसमें जे का साउंड आ रहा हो। जैसे ए में देखिए आप, जनवरी, गूज, जैम, जाम, तो देखो जे का साउंड इसमें भी आ रहा है, यहाँ भी आ रहा है और जनवरी के अंदर भी आ रहा है। ऐसे बी में देखें जैकेट और जिराफ, ग्रो, जुलाई, तो सिर्फ इस ग्रो में नहीं आ रहा, बाकी जुलाई में, जिराफ में और जैकेट में जे का साउंड आ रहा है। ऐसे ही सी में जाइंट, ग्रेप्स, ग्रे, जून, तो यहाँ पे जून में और जाइंट में जे का साउंड आ रहा है, बाकी ग्रेप्स में और ग्रे में जे का साउंड नहीं आ रहा है। तो बच्चों इस तरीके से आपकी ये पोइम साथ में पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट हुई। और आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करिएगा। साथ में जितने भी मैंने न्यू वर्ड्स बताए हैं उनको आप याद करने की हैबिट डाल लें और साथ में मेरे इस वीडियो को आप शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.